सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। मैं आशुतोष आपका अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हम एक ऐसे स्पीकर के बारे में जानने वाले हैं जो कि अपने आप में ही ब्रांड माना जाता है, जो कि हमारा हाई पावर स्पीकर होने वाला है। ये स्पीकर हमारा audiotone की तरफ से होने वाला है, जैसे और देख पा रहे हैं ये बहुत ही पावरफुल स्पीकर होने वाला है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे इसकी पूरी पावर डिटेल्स, स्पेसिफिकेशन और कौन से कैबिनेट में इसको यूज करेंगे, क्या एम्पलीफायर रहेगा, सभी की सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। ये बारह सौ वाट का स्पीकर आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, audiotone प्रोफेशनल की तरफ से ये स्पीकर आता है, जो कि हमारा बारह सौ वाट में होने वाला है। इसके लिए हम कौन सा कैबिनेट का यूज करेंगे, डबल पंद्रह या चार पंद्रह का यूज करेंगे, आपको कौन से एम्पलीफायर पर इसको ज़्यादा बेस्ट आउटपुट मिलेगा उस एम्पलीफायर के बारे में बताएंगे और इसके लेटेस्ट प्राइस डिटेल्स के बारे में आपको बताने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, ये स्पीकर बहुत ही पावरफुल स्पीकर है, तो आप इसे लो क्वालिटी के एम्पलीफायर पर यूज नहीं कर सकते। जैसे कि ये बहुत सारे भाई बताते हैं स्ट्रेंजर पर चल जाएगा, स्ट्रेंजर पर ये नहीं चलने वाला, क्योंकि ये बारह सौ वाट एट ओम का स्पीकर है। तो आपको बहुत ही पावरफुल एम्पलीफायर यूज करना पड़ेगा, जो कि हमारा अगर एट ओम पर यूज करें तो कम से कम एट ओम पर आपको हज़ार वाट का आउटपुट देता हो। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में सब सारी के सारी कन्फर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सो फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक प्यार सा कमेंट कर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये हमारा audiotone की तरफ से स्पीकर होने वाला है, जिसका मॉडल नंबर है A D fifteen X बारह पचास ई एस। ये आपको बारह सौ वाट में देखने को मिलेगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये हमारा क्रोम फिनिश में आता है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। सो फ्रेंड्स, बात करें इसके ओवरऑल लुक की, तो जैसे आप देख पा रहे हैं ये बहुत ही शानदार स्पीकर है और इस पर आपको देख रहे हैं इसका एयर वेंटिलेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखा गया है। इसमें डस्ट पार्टिकल ना जाए, इसलिए आपको इसमें ग्रिल्स का उपयोग किया गया है। फ्रेंड्स, देख रहे हैं टर्मिनल बहुत ही अच्छा यूज किया गया है और डाईकास्ट एल्युमिनियम का यूज किया गया है, जो कि हमारा बहुत ही देखने में सुंदर लग रहा है। सो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसकी पावर डिटेल्स। सो फ्रेंड्स, ये पंद्रह इंची का स्पीकर होने वाला है। बात करें इसके आर एम एस पावर की, तो ये आपको बारह सौ वाट का आर एम एस पावर मिलने वाला है और चौबीस सौ वाट का इसका मैक्स पावर आपको देखने को मिलेगा। इंपीडेंस इसका एट ओम दिया गया है और इसका सेंसिटिविटी सत्तानवे डी बी के आसपास होने वाली है। फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स इसको पैंतीस हर्ट्ज से दो किलो हर्ट्ज तक देखने को मिलेगा, यानी कि आपको इसमें बेस की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा मिलने वाली है और आपको इसमें लॉन्ग थ्रो आपको भर भर के मिलने वाला है। इस स्पीकर को लगाने के बाद आपको बेस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें साढ़े चार इंची वॉइस कॉइल का यूज किया गया है, जो कि हमारा इन आउट वाइंडिंग में होने वाली है। So friends, in out winding की क्वालिटी आप जानते ही हैं, बहुत ही ज़्यादा आपको हैवी क्वालिटी इसमें मिलने वाली है, क्योंकि जितनी ज़्यादा बड़ी कॉइल होती है और बेस की क्वालिटी उतना अधिक आपको मिलने वाला है। बास्केट की बात करें तो इसमें आपको एल्युमिनियम डाईकास्ट का बास्केट देखने को मिलेगा और इसका नेट वेट आपको साढ़े चौदह के जी के आसपास मिलेगा। सो फ्रेंड्स, ये ओवरऑल स्पीकर है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। मैग्नेट इसमें काफ़ी अच्छे ग्रेड का यूज किया गया है, जो कि हमारा वाई थर्टी फाइव ग्रेड का मैग्नेट होने वाला है। टी योक इसका आप देख पा रहे हैं, टी योक में आपको इसमें उभार देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, जैसे आप देख पा रहे हैं इस टाइप का डीजे सेटअप आप बना सकते हैं, डबल टॉप का भी बना सकते हैं, जो कि हमारा डबल पंद्रह का स्पीकर आता है, कैबिनेट आता है, उस टाइप का यूज कर सकते हैं।
इसकी क्वालिटी आपको बहुत ही ज़्यादा रखनी पड़ेगी आपको, क्योंकि इसमें बेस बहुत ही ज़्यादा आता है, हैवी वोल्टेज का स्पीकर है, तो आपको कस्टमाइज़ करना पड़ेगा। कैबिनेट की क्वालिटी को इतना अधिक आपको रखना पड़ेगा कि नहीं तो आपके कैबिनेट से आवाज़ आने लगेगी, जो कि हमारे क्वालिटी को कम कर देगा। सो फ्रेंड्स, आप डीजे सर्जन या डीजे पंकज जैसे कैबिनेट जो मैन्युफैक्चर करते हैं उनसे कैबिनेट ले सकते हैं, क्योंकि वो लोग इस स्पीकर को अच्छी तरह से जानते हैं, उस हिसाब से इसका आपको कैबिनेट बनाकर दे देंगे। सो फ्रेंड्स, आप उनसे एक कैबिनेट ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये चार पंद्रह का सेटअप होने वाला है। बहुत ही हाई पावरफुल कैबिनेट में ये बनाया गया है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। जैसा कि इसका वाटेज है उसी तरह से इसके कंपटीशन लेवल के लिए आपको चार पंद्रह का कैबिनेट बनाकर दे देंगे। सो फ्रेंड्स, ये आपको बहुत ही हैवी वाटेज का स्पीकर है, तो इसलिए आपको बहुत ही हाई वाटेज के हिसाब से आपको बहुत ही हाई प्रोफाइल का कैबिनेट बनवाना पड़ेगा, जो कि काफ़ी टिकाऊ हो। सो फ्रेंड्स, वहीं बात करें अपने बेस्ट एम्पलीफायर की कि इस स्पीकर के लिए हमारा बेस्ट एम्पलीफायर कौन सा रहेगा, ताकि इसका आउटपुट लेवल आपको अच्छा खासा देखने को मिले, बेस और वाइब्रेशन आपको भरपूर मात्रा में देखने को मिले, जैसे इसके आउटपुट में आना चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं कि आप दो, चार और आठ स्पीकर के लिए कौन से एम्पलीफायर का यूज कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, बात करें अपने स्ट्रेंजर एम्पलीफायर की कि स्ट्रेंजर एम्पलीफायर हमारा इस स्पीकर के लिए कैसा रहेगा, जो इसका मॉडल नंबर होने वाला है S P V four K. तो S P V four K मेरे हिसाब से इस स्पीकर के लिए बेटर आउटपुट वाला एम्पलीफायर नहीं रहने वाला है, क्योंकि इसका वाटेज काफ़ी लो दिया गया है। चार हज़ार वाट के हिसाब से आपको इतना परफॉर्मेंस नहीं मिल पाएगा, क्योंकि ये टू ओम पर आपको पर चैनल पर दो हज़ार वाट का आउटपुट ही देखने को मिलेगा। तो एस पी फोर के इस स्पीकर के हिसाब से बेटर एम्पलीफायर नहीं है। इसमें आपको चल तो जाएगा लेकिन इतना आउटपुट आपको देखने को नहीं मिलेगा जो कि इसे मिलना चाहिए। जो वाइब्रेशन और पंच और इसका जो लॉन्ग थ्रो है वो आपको नहीं मिल पाएगा। अगर आपका बजट टाइट है तो आप ये एम्पलीफायर ले सकते हैं, काम चलाऊँ है। ये स्पीकर को अपना परफॉर्मेंस उतना नहीं दे पाएगा, इसलिए मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, लेकिन आपका बजट अलाउ नहीं करता है तो आप ये एम्पलीफायर ले सकते हैं। एम्पलीफायर हालांकि बहुत ही अच्छा है। अगर आप ये एम्पलीफायर ले रहे हैं तो आप इस पर चार स्पीकर का लोड दे सकते हैं। हालांकि आप इस पर क्लिप का ध्यान रखें, आप रेड इंडिकेटर तक मत जाइए, थोड़ा वॉल्यूम को कंट्रोल कर ही चलिए, नहीं तो आपका एम्पलीफायर जल सकता है ओवरलोड की वजह से। सो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं इसके लिए बेस्ट आउटपुट वाला एम्पलीफायर सबसे ज़्यादा आपको परफॉर्मेंस देखने को कितना मिलेगा, आपको किस एम्पलीफायर पर सबसे तगड़ा एम्पलीफायर आपके लिए कौन सा रहने वाला है, जो कि हमारा हैवी पावरफुल साउंड के लिए हो जाता है। बात करें अपने चार पंद्रह वाले सेटअप को चलाने के लिए बेस्ट एम्पलीफायर हमारा कौन सा रहेगा, तो हमारा बेस्ट एम्पलीफायर रहेगा जो कि हमारा पाँच से छः हज़ार वाट में रह सकते हैं, क्योंकि आप बारह सौ वाट का स्पीकर का यूज करेंगे तो आप डबल कैबिनेट का भी यूज कर सकते हैं, जो कि हमारा डबल स्पीकर वाले कैबिनेट आते हैं, उसको चलाने के लिए आप पाँच से छः हज़ार वाट का एम्पलीफायर का यूज कर सकते हैं। एक चैनल पर एक बॉक्स का लोड दीजिए और दूसरे चैनल पर दूसरे कैबिनेट का लोड दे सकते हैं, जो कि हमारा एम टी सोलह जीरो एक और एम टी अठारह जीरो एक जो आता है उसको ले सकते हैं, बारह जीरो एक भी ले सकते हैं। बहुत अच्छा आउटपुट आपको मिलने वाला है, जो कि इस स्पीकर से आपको मिलना चाहिए। बेस और वाइब्रेशन आपको अच्छा खासा देखने को मिलेगा। ये एम्पलीफायर इस स्पीकर के लिए सबसे बेस्ट एम्पलीफायर होने वाला है। सो फ्रेंड्स, चलिए जान लेते हैं अपने चार टॉप को चलाने के लिए हम कौन कौन से एम्पलीफायर का यूज कर पाएंगे। तो आप सोलह जीरो एक दो एम्पलीफायर ले लीजिए, या तो आप बीटा थ्री का आप डी टी eight double zero four amplifier ले सकते हैं, जो कि चार चैनल का एम्पलीफायर है। पर चैनल पर एक टॉप का लोड दे दीजिए, आप आपका ये टॉप बहुत ही आसानी से चला लेगा, कोई दिक्कत आने वाला नहीं है। बहुत ही अच्छा आउटपुट आपको देखने को मिलेगा। या आप दो सोलह जीरो एक भी ले सकते हैं। पर चैनल पर आप एक कैबिनेट का लोड दीजिए, बहुत ही अच्छा आउटपुट देखने को मिलेगा। एक एम्पलीफायर पर दो कैबिनेट का लोड और दूसरे एम्पलीफायर दूसरे का दो कैबिनेट का लोड चल जाएगा। बहुत ही बेस्ट आउटपुट आपको इससे मिलने वाला है। सो फ्रेंड्स, ये स्पीकर आपको एम टी सोलह जीरो एक में बहुत ही बेस्ट आउटपुट देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से मैं रिकमेंड करता हूं कि आप एम टी सोलह जीरो एक ले लीजिए, कोई दिक्कत आने वाला नहीं है। आप अदर ब्रांड के एम टी सोलह एम टी सीरीज़ के जो एम्पलीफायर आते हैं उनको भी यूज में कर सकते हैं, जैसे कि ऑडियो स्टैंडर्ड हो गया, आप उसका भी यूज कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा आउटपुट देखने को मिलेगा। एस पी बी फोर के मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, हालांकि आपका बजट टाइट है तो एस पी बी फोर के ले सकते हैं, बट ये आपको उतना खास आउटपुट देखने को नहीं मिलेगा। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो audiotone speaker के ऊपर, जो कि बारह सौ वाट में आपको देखने को मिला। ये स्पीकर आपके डीजे में चार चांद लगा सकता है, तो इस स्पीकर को अपने डीजे में यूज में ले सकते हैं।
तो आप।
बहुत ही बेस्ट आउटपुट आपको देखने को मिलेगा। बेस और वाइब्रेशन आपको लॉन्ग थ्रो के साथ में देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली वीडियो अब तक पहुंच सके सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। आपके कमेंट पर आपके सवालों या सुझावों का समाधान जल्द से जल्द किया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।